Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Malaysia grand rumble T ten championship की बात करेंगे। मैच होगा एम आर के बी पुत्रजया और एक्टिव सीसी के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर करते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ पर स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ पर ग्रैंड लीग में पिक करेंगे, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कप्तान वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा उसके बारे में बात करेंगे। पिच रिपोर्ट देखते हैं और लास्ट में हमारी फैंटासी टीम भी देखते हैं कि कौन से प्लेयर को लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ पर ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इसके पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने Subscribe नहीं किया तो सबसे पहले यूट्यूब चैनल को Subscribe कर लेना है, क्योंकि ये टूर्नामेंट हम लोग पूरा कवर करेंगे। इसके अलावा इसे आप, आपको यहाँ पर और भी कई सारे टूर्नामेंट्स के वीडियोस मिलने वाले हैं, जैसे कि यहाँ पर यहाँ पर जिम अफ्रो है, टी टेन चल रही है, इसके साथ साथ यहाँ पर ई सी एस टी टेन चल रही है। तो ये सारे अच्छे मैचेस के वीडियो भी आपको मिलेंगे। तो यूट्यूब चैनल को Subscribe कर लेना है। साथ ही में आप लोग ने अभी तक हमारे telegram channel को ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम से भी जुड़िएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको वीडियो की अपडेट, लाइनअप के अपडेट, बैटिंग ऑर्डर्स मिलेगा। इसके साथ साथ यहाँ पर जो प्लेयर आखिर में ऐड होते हैं उनके रिकॉर्ड और उनके स्टैट्स मिलेंगे। और सबसे लास्ट में आपको हमारी स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की जो टीम रहेगी वो भी आपको फ्री में प्रोवाइड की जाती है। तो telegram channel से अभी तक आप लोग नहीं जुड़े तो जुड़ जाएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसी लिंक से ही आपको telegram channel को ज्वाइन करना रहेगा। बात करते हैं इस मैच की, जो कि आठ बजकर पैंतालीस मिनट पर Selangor top club Kuala Lumpur Malaysia में खेला जाएगा। अभी देखो यहाँ पर पिच रिपोर्ट की बात की जाए तो ओवरऑल लो स्कोरिंग मुकाबले अभी तक देखने को मिले और एक्सेप्टेशन कुछ वैसी है, क्योंकि पिछली कुछ साल की बात की जाए कि I think दो हज़ार बाईस तेईस, दो हज़ार बाईस की एंडिंग और तेईस की शुरुआत की बात की जाए तो यहाँ पर रन्स ओवरऑल अच्छे बनते थे, लेकिन अभी की कंडीशन की बात की जाए तो यहाँ पर लो स्कोरिंग मुकाबले देखने को मिलते हैं। अंदाज़ा हमारा यानी कि एक्सेप्टेशन यहाँ पर नब्बे से एक सौ दस रन की है, लेकिन उस, उस तक भी स्कोर कभी कभार नहीं पहुंचते हैं। ज़्यादा चेजिंग करने वाली टीम को एडवांटेज रहता है, तो टीम टॉस के पहले चेंज करना पसंद कर सकती है। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं हम लोग यहाँ पर टीम MKP की। दो मैच खेली या एक, एक जीती और एक हारी। ओपनिंग में यहाँ पर इशाक खान और इनके साथ यहाँ पर मोहम्मद इमरान दोनों ओपनिंग करवाते हुए नजर आएंगे आपको, जो कि पिछली मैच के दौरान इन दोनों ने ओपनिंग करवाई है। और इमरान की बात की जाए तो दोनों मैच के दौरान ओपनिंग करवाई और यहाँ पर इशाक ने भी, दोनों यहाँ पर एज अ प्लेयर की बात की जाए तो हमारे लिए इमरान खान के ऊपर आप लोग ओवरऑल रिस्क ले सकते हैं। वैसे लास्ट मैच के दौरान छत्तीस रन की एक अच्छी पारी खेली। इशाक खान की बात की जाए तो दोनों मैच के दौरान यहाँ पर छः और एक रन किया। राइट आर्म फास्ट गेंदबाज भी है, ओवर्स भी करवा लेता है। देखो इससे पहले पांच मैच की बात की जाए तो वहाँ पर इन्होंने तीन बार ओवर्स करवाए, जहाँ पर एक बार तीन विकेट निकाले। तो मतलब एक चीज़ तो यहाँ पर इशाक खान को ड्रॉप करना थोड़ा सा यहाँ पर रिस्की ज़रूर है, क्योंकि अगर ओवर्स करवाएगा तो बंदा यहाँ पर एक दो विकेट निकाल के दे सकता है। तो ये थोड़ा सा कंफ्यूज है यहाँ पर इशाक खान के बारे में। मोहम्मद इमरान को लेके जाएंगे। इसके साथ आतिफ, जो कि पहली मैच के दौरान हमने इनको वाइस कैप्टनशिप दी थी, वीडियो टीम के अंदर, लेकिन वो खेले नहीं थे। लास्ट मैच के दौरान खेले और उनतीस रन किए। और इनको वाइस कैप्टन करने के पीछे रीज़न यहाँ पर इनका पिछला कुछ मैचेस के परफॉर्मेंस देख सकते हैं आप लोग, चौदह रन के साथ तीन विकेट, उनचास रन एक विकेट यहाँ पर और सत्रह रन के साथ दो विकेट यहाँ पर। तो ले सकते हैं आप लोग यहाँ पर, ये बंदा I think batting से तो एडवांटेज देगा, ज़रूरत पड़ने पर यहाँ पर ओवर्स करवा सकता है। Ghulam Murtaza very important pick definitely लेके जाना है। लास्ट मैच के दौरान भी हमारी टीम का हिस्सा थे, जहाँ पर 46 रन किए इन्होंने, ओवर्स भी करवाई। हालांकि दोनों मैच के दौरान विकेट लेस रहे, लेकिन ओवर्स करवाई है दोनों मैच के दौरान। आमिर सोहेल खान ने एक विकेट निकाली और ये बंदा भी ओवर्स करवा सकते हैं। ये चीज़ मैंने देखो, मैं मैंने आपको पहले मैच के दौरान की थी, लेकिन पहली मैच के दौरान इन्होंने ओवर्स नहीं करवाई थी। एक, एक रन किया था, एक ओवर्स की गेंदबाजी लास्ट मैच के दौरान करवाई, जहाँ पर एक विकेट निकाला। अभी जहाँ पर भी देखोगे इनके एक एक आंकड़े दिखेंगे। <laughs> पहले मैच के दौरान एक रन, यहाँ पर एक रन, यहाँ पर एक विकेट और यहाँ पर एक ओवर। <laughs> सारे मतलब अभी तक जो भी हुआ है इनका, इनके साथ एक से हुआ है। नवीद हसन को ले सकते हैं आप लोग, दोनों मैच के दौरान ओवर्स करवाइए। इसके साथ यहाँ पर तौफीक ने काफ़ी अच्छा एडवांटेज दिया। तौफीक लास्ट मैच के दौरान हमारे लिए एक ट्रम्प कार्ड बने थे, जहाँ पर एक ओवर्स की गेंदबाजी करवाई, दो विकेट निकाले, बैटिंग से अठारह रन किए, दो ओवर्स की गेंदबाजी करवाई, विकेट लेस रहे। ऑफ स्पिन गेंदबाज है और बैटिंग से I think ज़रूरत पड़ने पर, मतलब इनको मौका मिलेगा तो बैटिंग से भी एडवांटेज देंगे। इसके साथ बाद Syed Azhar Abbas okay okay GL में लेना है। यासिर अली को लेके जाना है, मैंने आपको बताया था ये बंदा ओवर्स करवाएगा। लास्ट मैच के दौरान ओवर्स भी करवाई, जहाँ पर विकेट नहीं मिला, बाकी ठीक है यहाँ पर बैटिंग भी ठीक ठाक करवा लेता है। Pawandeep Singh very important pick, इनको मैंने कप्तान वाइस कप्तान मेंशन किया हुआ है, कर सकते हैं आप लोग इनको इवन स्मॉल लीग में, इवन ग्रैंड लीग में। इकरामुल्ला को डिफरेंशियल में लेना है, लास्ट मैच के दौरान एक ओवर्स की गेंदबाजी करवाई, एक विकेट निकाला, पहली मैच के दौरान एक ही ओवर्स की गेंदबाजी करवाई थी। स्टार्टिंग में गुलाम मुर्तजा और एन हसन डेथ ओवर्स में यहाँ पर ए खान और एन हसन डेथ ओवर्स में आए थे। इसके अलावा बेंच में से कोई खेलेगा तो इनके रिकॉर्ड और उनके स्टैट्स मिलेंगे टेलीग्राम में, तो टेलीग्राम से जुड़िएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसी लिंक से ही ज्वाइन करना है। दो प्लेयर हैं यहाँ पर, फेरिस और हकीम, ये दोनों खेलते हैं तो आप लोग इनको ले लेके जा सकते हैं। अभी आगे आगे बात करते हैं हम लोग यहाँ पर टीम एक्ट की। तो एक्टिव टीम आज के दिन की पहली मैच खेलेगी। यहाँ पर ओपनिंग की बात की जाए तो हसन मसूद और इनके साथ यहाँ पर जहान जेब दोनों ओपनिंग करवा सकते हैं। जहाँ पर बात की जाए हसन मसूद की तो ये सीधे हमारे लिए कप्तान और वाइस कैप्टनशिप की चॉइस रहेंगे। I think default रहेंगे क्योंकि लगभग लगभग सारी जनता के कप्तान वाइस कैप्टन हसन मसूद ही होने चाहिए। अगर किसी के नहीं है तो हमारी टीम के तो कम से कम होने चाहिए। इसके साथ बाद जहान जेब इनके साथ आ सकते हैं, जिनका रिसेंटली फॉर्म ठीक ठाक है। I think थोड़ा सा पर रिस्क इनको लेके जाना। और इसके साथ यहाँ से बात करते हैं सैयद हमजा महमूद, जो कि पिछले चार मैच के दौरान दो बार सात रन किए हुए, तो ये भी ठीक ठाक रहेंगे, इनको आप लोग रिस्क के तौर पर ले सकते हैं। फिर बात करते हैं हम लोग यहाँ पर हुसैन निसत की, निस्थर। देखो इनके बारे में ज़्यादा कुछ जानकारी है नहीं, लेकिन आज से पहले इनको एक टूर्नामेंट में देखा गया था जहाँ पर इन्होंने सत्रह रन किए थे, साथ में यहाँ पर एक विकेट निकाले थे। बैटिंग से वो पाँचवें नंबर पर आए थे, तो इसके लिए मैंने यहाँ पर चौथे नंबर पर मेंशन किया है। शायद यहाँ पर बैटिंग से तीसरे चौथे पाँचवें नंबर पर आ सकता है। और साथ में ओवर से पूरी करवाएंगे, दो ओवर्स की गेंदबाजी करवाएंगे जहाँ पर विकेट वगैरह लेने के चांसेस हैं, क्योंकि वहाँ पर वो खेले थे तो काफ़ी पॉजिटिव दिखे थे, जहाँ पर बड़े प्लेयरों के साथ खेले थे, सत्रह रन किए थे, एक विकेट भी निकाला था। उस्मान अली जो कि सोलह तीन ग्यारह राइट हैंडेड बैटिंग है और कभी कभार यहाँ पर ओवर्स भी करवा लेते हैं। इसके साथ यहाँ पर दिलावर अब्बास, इनके ऊपर खास रिस्क लेना है आपको, ये बंदा आपको बैटिंग या बॉलिंग से एडवांटेज दे सकता है। दिलावर अब्बास आपकी टीम का हिस्सा होना चाहिए, काफ़ी अच्छी मतलब गेंदबाजी काफ़ी अच्छी करवा लेता है, जब भी ओवर्स करवाता है तब यहाँ पर विकेट निकाल के देगा। इसके साथ एहसान यूसुफ जो कि पिछली पाँच मैच के दौरान एक बार दो विकेट निकाली है, बाकी कुछ खास ऑप्शन है नहीं यहाँ पर, left hand left handed batting करवा लेता है। Saiful Islam very important pick, हर मैच के दौरान यहाँ पर विकेट निकाल के देगा। यहाँ पर पिछली पाँच मैच की बात की जाए तो चार बार ओवर्स करवाइए, चारों बार विकेट निकालिए, right handed batting, right arm medium fast गेंदबाजी। इसके साथ यहाँ पर मोहम्मद सलमान फारूक की बात करते हैं जो कि सत्रह रन के साथ तीन विकेट, छत्तीस के साथ एक विकेट, यहाँ पर छः रन और यहाँ पर दस रन के साथ विकेट ले, right handed batting, right arm medium fast है। Subhani Sheikh very important pick even इस टीम के लिए यहाँ पर और इस मैच के लिए वाइस कैप्टन वगैरह की चॉइस बन सकते हैं। तो एक इस टीम से सुबानी शेख, दिलावर अब्बास, ये दोनों ऐसे ऑप्शन है जिनको आप लोग वाइस कैप्टन कर सकते हैं, क्योंकि कप्तान हमारे यहाँ पर हसन मसूद ही रहेंगे। इसके अलावा बेंच में से कोई बदलाव होता है तो इनके रिकॉर्ड और उनके स्टैट्स मिलेंगे आपको टेलीग्राम में, जहाँ पर मोस्ट ऑफली ज़्यादातर नए प्लेयर है ये सारे। बाकी यहाँ पर ये दोनों खेले हुए हैं, जिसमें से हाथ में शायद खेल सकते हैं, क्योंकि लास्ट बार जब खेले थे तब टीम की कप्तानशिप करवाई थी, तो ये शायद खेल सकते हैं। जो भी खेलेंगे उनके रिकॉर्ड वगैरह आपको टाइम से telegram channel पर मिल जाएंगे। तो टेलीग्राम से अभी तक नहीं जुड़े तो जुड़ जाएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, उस लिंक से ज्वाइन करना है। अभी के लिए देख लेते हैं हमारी डेमो फैंटासी टीम क्या हो सकती है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ पर लेके जा सकते हैं और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ पर ड्रॉप कर सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से यहाँ पर सैयद अजहर अब्बास को हमने लिया हुआ है। हाँ, इसके अलावा बैटिंग सेक्शन से यहाँ पर हसन मसूद और आमिर सोहेल खान हमारी टीम का हिस्सा है। यहाँ पर तौफीक, I think यहाँ पर तौफीक को लेना पड़ेगा हमें। सोहेल खान की जगह पर अभी हम लोग यहाँ पर तौफीक को ले रहे हैं, क्योंकि ये दोनों मैच के दौरान ओवर्स करवाया हुआ है। बॉलिंग सेक्शन से चार प्लेयर लिए, यहाँ से मोहम्मद सलमान फारूक है, यहाँ पर सुबानी साहिब शेख है, यहाँ पर मोहम्मद आतिफ और गुलाम मुर्तज़ा हमारी टीम के अंदर आएंगे। यहाँ पर आप लोग यासिर अली को ले सकते हैं, ज़रूरत पड़ने पर दो ओवर्स की पूरी गेंदबाजी करवाएगा, तो ये एक परफेक्ट चॉइस बन सकती है हमारे लिए। इसके अलावा अगर फेरिस खेलते तो एक इंपॉर्टेंट पार्ट रहेंगे, अभी तक हालांकि खेले नहीं हैं। नईदुल इस्लाम को भी, हसन को भी ले सकते हैं, ये भी एक अच्छा प्लेयर है, दोनों मैच के दौरान ड्रीम टीम का हिस्सा है। इसके अलावा से बात करते हैं बॉलिंग सेक्शन की, तो पवनदीप सिंह, दिलावर अब्बास, शहीदुल इस्लाम और इनके सारे पर हसनत निष्ठर, ये एक एक्स फैक्टर है हमारे लिए। देख लेते हैं, अगर चल गया तो हमको एक बहुत बड़ा वन साइडेड विनिंग करवा सकता है।
टीम की बात करते हैं तो टीम कुछ इस तरह से रहेगी, जहां पर कप्तान हमारे रहेंगे हसन मसूद, वाइस कैप्टन गुलाम मुर्तजा रहेंगे। इसके अलावा चॉइसेस की बात की जाए तो सबसे पहला मेरा जो है वो यहाँ पर पवनदीप सिंह है टारगेट मेरा। इसके अलावा इसे सुबानी शेख को हम लोग कर सकते हैं और दिलावर अब्बास को कर सकते हैं। बाकी टीम यही रहेगी अगर लाइनअप में कुछ चेंजेस नहीं रहता है तो। अगर कुछ चेंजेस रहता है तो उसकी आखिरी अपडेट के साथ आखिरी हमारी स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की जो टीम रहेगी वो मिलेगी आपको telegram channel पर। तो telegram channel से अभी तक आप लोग नहीं जुड़े तो जुड़िएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसी लिंक से ही आपको telegram channel को ज्वाइन करना रहेगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो इसको आप लोग लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो, साथ में यहाँ पर यूट्यूब चैनल को Subscribe कर सकते हो ताकि आगे आने वाली वीडियो आपको मिले और इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर जल्दी से जल्दी मिल जाए। बाकी मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक आपका काम रहेगा कि वीडियो को आप लोग आपको देखना है, वीडियो को पूरा देखो, अच्छे से एनालिसिस करो, अच्छी टीम बनाओ, अच्छी विनिंग करते रहो। हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।